Good morning students, welcome to the Sun Public School Dag online classes. Dear students, आज की इस हिंदी क्लास में मैं आपका हिंदी टीचर अशोक कुमार शर्मा आपका स्वागत करता हूँ। इससे पहले वाली वीडियो में हमने उपभोक्तावादी संस्कृति, उपभोक्तावाद क्या है, इसके बारे में चर्चा की थी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छी तरह से वह समझ में आया होगा। आज हम हमारी इस वीडियो में पाठ्य पुस्तक के प्रश्न के ऊपर चर्चा करेंगे कि इसमें से हमें क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो बच्चों ध्यान दें, पेज नंबर 198 पाठ्य पुस्तक के प्रश्न अभ्यास जो वीडियो में आपको दे, दे रखा है, दिखे हैं। लेखक के अनुसार जीवन में सुख से क्या अभिप्राय है, तो हमारे इसमें दे रखा है, हमें अच्छे से करना है इसको। लेखक के अनुसार जीवन में सुख का आशय उपभोग की वस्तुओं से प्राप्त क्षणिक तुष्टि नहीं है, अन्य प्रकार के मानसिक, शारीरिक और छोटे आराम भी सुख कहलाते। पहला करना है हमें। दूसरा, आज की उपभोक्तावादी संस्कृति हमारे दैनिक जीवन को किस प्रकार से प्रभावित कर रही है, दूसरा भी हमें अच्छी तरीके से करना है। तीसरा देखें, लेखक ने उपभोक्तावाद संस्कृति को हमारे समाज के लिए चुनौती क्यों माना है, तीसरा भी करना है हमें, राइट का निशान लगा रहा हूं, अर्थात आपको ये अपनी कॉपी एस डब्ल्यू में करना है। चौथा, आशय स्पष्ट कीजिए। आशय में आपको ख वाला करना है, ध्यान दें, आपको ख वाला करना है। प्रतिष्ठा के अनेक रूप होते हैं, चाहे वह हास्यास्पद ही क्यों ना हो। प्रतिष्ठा के अनेक रूप होते हैं, चाहे वो हास्यास्पद ही क्यों ना हो। इसको करें। अब अगला देखें, पांचवा, कोई वस्तु हमारे लिए उपयोगी हो या ना हो, लेकिन टीवी पर विज्ञापन देखकर हम उसे खरीदने के लिए अवश्य ललायित होते हैं। वर्तमान समय की बात है, इसको अच्छे से आपको करनी है। आपके अनुसार वस्तुओं को खरीदने का आधार वस्तु की गुणवत्ता होनी चाहिए, उसका विज्ञापन। अपने विचार दीजिए, तर्क दीजिए। छठा भी आपको अपनी एस डब्ल्यू कॉपी में करना है। सातवां, पाठ के आधार पर आज के उपभोक्तावादी युग में पनप रही दिखावे की संस्कृति पर अपने विचार लिखिए।
देखें इसमें, आज दिखावे की संस्कृति पनप रही है। आज हर जगह दिखावा ही दिखावा है। यह बात बिल्कुल सच है। इसलिए ग्राहक उन्हीं चीज़ों को अपना रहा है जिन्हें लोग उच्च स्तर का भी मानते हैं। सभी सौंदर्य प्रसाधन मनुष्यों को खूबसूरत दिखाने के ही प्रयास करते हैं। पहले यह दिखावा औरतों में था, किंतु आजकल पुरुष भी इस फैशन की दौड़ में आगे बढ़ चले हैं। नए नए वस्त्र, फैशनेबल परिधान दिखावे की संस्कृति को ही अग्रसर कर रहे हैं। आज लोग समय देखने के लिए घड़ी नहीं खरीदते, बल्कि अपनी हैसियत दिखाने के लिए हज़ारों लाखों रुपए की घड़ी खरीदते हैं, पहनते हैं। आज हर चीज़ पाँच सितारा संस्कृति की हो गई है। खाने के लिए पाँच सितारा होटल, इलाज के लिए पाँच सितारा अस्पताल, पढ़ाई के लिए पाँच सितारा सुविधाओं वाले विद्यालय, सब जगह दिखावे का ही साम्राज्य। यहाँ तक कि लोग मरने के बाद अपनी कब्र के लिए लाखों रुपए खर्च करने लगे, ताकि वे दुनिया में अपनी हैसियत के लिए जाने जा सकें। यह दिखावे की संस्कृति मनुष्य को मनुष्य से दूर कर रही है। लोगों के सामाजिक संबंध कम होने लगे, मन में आक्रोश बढ़ रहा है, अशांति बढ़ रही है, तनाव बढ़ रहा है। अच्छे से इसको करें, अच्छा है। हमें वर्तमान समय की संस्कृति से अवगत करवाता है। आठवां देखें, आज ही आज की उपभोक्तावादी संस्कृति हमारे रीति रिवाजों और त्योहारों को किस तरह से पैदा कर रही है, प्रभावित कर रही है। आठवां भी करना है आपको। दसवां, धीरे धीरे सब कुछ बदल रहा है, ग्रामर से संबंधित है। नवा, सॉरी, तो आपको ये नवा नहीं करना है, आठ तक के क्वेश्चन करने हैं। आठ तक के क्वेश्चन आपको अपनी एस डब्ल्यू कॉपी में करने हैं। सो स्टूडेंट्स, ये हमारा तीसरा लेसन कंप्लीट। मुझे उम्मीद है आपको इसके क्वेश्चन आंसर भी समझ में आए होंगे। आप अपनी रिफ्रेशर में से इसको अच्छी तरह, सॉरी, अपनी एडवाइज़र में से इसको अच्छी तरह से करें। सो थैंक्स, धन्यवाद।